स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपकी अपनी Times Of Knowledge family में। दोस्तों यहाँ पर आपका SSC JE का 2019 का जो पेपर टू का रिजल्ट आया था, पेपर वन प्लस पेपर टू का कंबाइंड कट ऑफ, जिसके बाद अब जो dv होने वाला है, काफ़ी लोग यहाँ पर dv देने जाने वाले हैं, तो सभी को पहले तो कॉन्ग्रेचुलेशंस। उसके बाद फाइनल मेरिट आएगी तो आप लोगों को यहाँ पर पोस्टिंग और सिलेक्शन मिल जाएगा। तो फिलहाल जो dv की प्रोसेस है, जो सारी चीज़ें हैं, फॉर्मेलिटीज़ हैं, वो हम लोग पहले से ही रेडी रखें। सारी चीज़ साइड बाय साइड हम देखेंगे। अब जो जितने भी कैंडिडेट यहाँ पर देख रहे हैं, अगर आप लोग इंजीनियर्स हैं, ऑब्वियसली इंजीनियर्स होंगे, और यहाँ पर आप लोगों के लिए हमारा जो सेकंड चैनल है Times Of Engineers, डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, वहाँ पर जाकर आप लोग आप ज्वाइन कर सकते हैं फैमिली को, और वहाँ पर आप लोगों को आगे बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी एंड क्वेश्चंस आपको क्विज होते हैं वो भी आप सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर बाकी लोग जो यहाँ पर dv देने जाने वाले हैं तो ध्यान से सुनिएगा, और उसके अलावा भी जो अब फ्रेशर्स हैं या फिर अपकमिंग एग्जामिनेशन में dv देने जाएंगे, सभी लोग ध्यान से पहले से ही रेडी रहिए हर चीज़ को लेकर, ठीक है। कुछ बातें बहुत इंपॉर्टेंट हैं जिन पर आप लोग गौर दीजिएगा और बिल्कुल ध्यान रखिएगा उन चीज़ों का। सबसे पहली चीज़ आती है बेसिक सी जो चीज़ें हैं जो रिक्वायर्ड होती हैं वो बता दूं आपको। आपका जो वहाँ पर dv होगा, आपको डॉक्यूमेंट्स ले जाने होते हैं, सारे डॉक्यूमेंट्स आप लोग ले जाएंगे, ओरिजिनल के साथ आपको आपको कॉपीज़ भी ले जानी होती है। इसकी डिटेल आपको जब आपका एडमिशन सर्टिफिकेट आएगा dv का उसमें मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं है। आप लोग उसमें से रीड करेंगे, आपको पता चल जाएगा कि फ़ोटोग्राफ्स कितने हैं और कॉपीज़ कितनी मांगी गई है, सब आपको पता चल जाएगा। ओरिजिनल आपको साथ में ले जाना है। अब क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपके सामने है, ठीक है। अब देखिए डिटेल ऑप्शन फॉर्म, जो आपका डिटेल ऑप्शन फॉर्म है डीओपी, हम इस वीडियो के लास्ट में उसे भी देखेंगे जो एसएससी ने रिलीज़ कर दिया है, जिसमें आपको आपकी पोस्ट ऑफ प्रेफरेंस देनी पड़ेगी। आपको पोस्ट प्रेफरेंस देना है आपके ऑर्डर में कि आप कौन सी पोस्ट में जाना चाहते हैं, आपको सीक्वेंस वाइज वो प्रेफरेंस देना है आपकी एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग। अगर कोई पोस्ट आपके एलिजिबिलिटी में नहीं आती है तो वो लोग आपको उस पोस्ट के लिए काउंट नहीं करेंगे, उसके अलावा बाकी पोस्ट के लिए काउंट करेंगे, ठीक है। तो उसमें भी इतनी दिक्कत नहीं है, आपको dv के टाइम वो देना होगा, आपकी ही वो चीज़ माननी होगी जो आपने पोस्ट दी है उसके अकॉर्डिंग आपका सिलेक्शन आपका होगा। प्रेफरेंस वाइज, वो सिर्फ प्रेफरेंस वाइज होती है, आपके मार्क्स पर डिपेंड करेगा सारी चीज़ें। अब जो नेक्स्ट चीज़ यहाँ पर देखिए वो इंपॉर्टेंट है, वो आईडी प्रूफ। आईडी प्रूफ आपके सामने दिख रहा है, आधार हो, वोटर हो, पैन हो, या फिर पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस, आपको एम्प्लॉयर आईडी हो या गवर्नमेंट स्कूल या कॉलेज आईडी कार्ड, इस तरह के आपको DOCUMENT VERIFICATION के लिए आपको कोई एक आईडी प्रूफ ले जाना है। अब यहाँ पर देखिए साफ लिखा हुआ है कि candidate have to bring two passport size recent colour photographs and original valid ID proof, ठीक है। दो पासपोर्ट साइज के रिसेंट ले जाना है, फॉर्म के टाइम भरे वाले नहीं, रिसेंट ले जाना है। और इसके अलावा आपको पता चल जाएगा जब आपका एडमिशन सर्टिफिकेट आएगा कि आपको दो के साथ ज़्यादा ले जाना है या फिर क्या चाहिए उनको, ठीक है, वो आपको उस टाइम और क्लियर हो जाएगा। वैसे तो जो ये लिखा है इसी तरह का आपको एडमिशन सर्टिफिकेट में भी मिलेगी डिटेल्स।
इसके अलावा देखिए आईडी प्रूफ आपको बता दी, एक आईडी प्रूफ ओरिजिनल ले जानी है, कॉपी इसके बारे में आपको पता चल ही जाएगा। एंड इसके अलावा आपको देखिए आपकी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जो डॉक्यूमेंट्स हैं जिसके बेसिस पर आपने फॉर्म फिलअप किया है, वो यहाँ पर आ जाता है उसका यहाँ पर रोल, जो कि ये मैट्रिकुलेशन टेंथ बेसिस पे आपने फॉर्म भरा था, तो टेंथ में सारी चीज़ें जो थी वो इसी के बेसिस आपने फॉर्म का रजिस्ट्रेशन किया होगा एसएससी का। और वो टेंथ में जो भी चीज़ें हैं, अब इसमें ऐसा होता है कि कई लोगों के नेम बदले हैं या फिर कुछ गलती हो गई होती है तो एफिडेविट बनता है उसके लिए, तो वो भी हम थोड़ा सा आगे डिस्कस करेंगे कि कुछ चेंजेस अगर होते हैं तो। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन, जो आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्वालिफिकेशन जैसे डिप्लोमा या डिग्री वाले हैं तो उसके लिए वो मांगे गए हैं। अगर डिग्री वाले हैं तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको नहीं चाहिए, आप अगर कैरी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं अगर हो तो। और आपको डिप्लोमा वाले हैं तो आप लोगों को एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट चाहिए होगा कुछ पोस्ट के लिए जो आपको पता है, एंड उस उनके लिए आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट ले जाना है, तो वो चीज़ आपको ले जानी होगी। अदरवाइज़ आपको अगर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं होगा तो जिसमें एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है सिर्फ उसके लिए काउंट किया जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपका एक्सपीरियंस नहीं है तो आपको एक्सपीरियंस वाले पोस्ट मिल जाएगी, ऐसा नहीं होगा। ओके, अब बात आती है आगे कास्ट एंड कैटेगरी, सबसे इंपॉर्टेंट। अब यहाँ पर कास्ट कैटेगरी जो चीज़ है इसमें आपको सर्टिफिकेट सेंट्रल लेवल के ले जाने के, मैं कितने वीडियोस बना चुका हूँ आप खुद जानते हैं अगर आप चैनल पे नए नहीं हैं तो, तो आपको सेंट्रल कास्ट सर्टिफिकेट ले जाना है। अब सारी चीज़ें जो डिस्कशन है, जो डाउट्स हैं या कुछ भी रहता है, आपको टेलीग्राम ग्रुप है, ज्वाइन कीजिए, टेलीग्राम पर आइए एंड डिस्कशन वहाँ पे आप लोग कर सकते हैं। ओके, सारी डिस्क्रिप्शन में लिंक्स है, उसके अलावा भी इंस्टा वगैरह पे भी आप लोग पूछ सकते हैं, आपको जहाँ आपको लगे प्रॉपर आप जहाँ आ सकते हैं उस तरह से आप लोग वहाँ पर आप लोग पूछ सकते हैं। ओके, तो कास्ट सर्टिफिकेट का जो सेंट्रल कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए पहली चीज़। अब स्टेट वाला जो है वो आपको देखिए उसके बेसिस पे सेंट्रल बनता है तो स्टेट वाला ले जाएंगे। अगर वो सेंट्रल नहीं होगा, मतलब वो सेंट्रल अथॉरिटी वाला नहीं होगा, आपका स्टेट का बेसिस पे होगा, स्टेट अथॉरिटी के अकॉर्डिंग होगा, तो वो आपका स्टेट का काउंट होगा, वो आपका मान्य नहीं होगा। तो आपको सेंट्रल का ले जाना पहली चीज़। अब आती है बात S C, S T, O B C और ई डब्ल्यू एस का अलग अलग scene. S C S T वालों को crucial date की इतनी प्रॉब्लम नहीं आती है, आप लोग अगर लेटेस्ट भी ले जाएंगे तो दिक्कत नहीं है, अगर आपके पास थोड़ा सा ओल्ड भी होगा crucial date के पहले का तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो एस सी एस टी वाले बेफिक्र रहिए। अब डेट क्या थी crucial date, 12 सितंबर 2019, ये आपकी डेट थी। इसके पहले आपके ओबीसी सर्टिफिकेट और ईडब्ल्यूएस होना चाहिए। अब ओबीसी सर्टिफिकेट आपका इसके पहले का होना चाहिए, अगर बाद का होना चाहिए तो उस पर भी वीडियो आपने देखा है, नहीं देखा तो बता दूं, अगर बाद का होता है crucial date के तो आपको वहाँ पर प्रोविजनल कर दिया जाएगा। If in case आपसे ये भी पूछा जाएगा, अगर आप जनरल में आना चाहते हैं, अगर आपके मार्क्स उतने होंगे तो आप लोग जनरल में के लिए एक एप्लीकेशन लिखेंगे, उनको अंडरटेकिंग देंगे तो आप जनरल में काउंट हो जाएंगे। बट अगर आपको लगता है कि नहीं हम हमारे उतने मार्क्स नहीं है तो आप प्रोविजनल लेके आ जाइएगा। अब इन फ्यूचर आपका जब आपकी जब प्लेसमेंट किया जाएगा, आपको प्लेस किया जाएगा, पोस्टिंग मिलेगी किसी डिपार्टमेंट में, तो वो डिपार्टमेंट वेरीफाई करेगा सारी चीज़ें, उसके बाद वो क्लियर कर देगा आपको, तो उसमें भी दिक्कत नहीं रहेगी अगर आप प्रॉपर तरीके से आपका सर्टिफिकेट ले जा रहे हो और वाकई में आप ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं तो।
अब बात आती है ईडब्ल्यूएस की। तो ईडब्ल्यूएस में देखिए आपके क्रूशियल डेट के पहले का अगर हो, बट एक दो केस हो जाते हैं, अगर क्रूशियल डेट हो गया मान लो, अब जिस क्रूशियल डेट जो जिस फाइनेंशियल ईयर में आती है आपके उस फाइनेंशियल ईयर का वैलिड सर्टिफिकेट है, तो उस फाइनेंशियल ईयर में अगर आपका वो वैलिडिटी वाला हो सर्टिफिकेट होता है ईडब्ल्यूएस का, तो आपको फिर भी कंसिडर कर लेंगे अगर आपका क्रूशियल डेट के बाद है, बट वो फाइनेंशियल ईयर जिस फाइनेंशियल ईयर में आपका सर्टिफिकेट आ रहा है। तो इतनी सी बात है, समझ में आ गई होगी। अब बात आती है कि इसके बाद का लेटेस्ट होगा या इसके बाद वाले ईयर का होगा, तो आपको क्या होगा, आपको जनरल काउंट किया जाएगा, प्रोविजनल कर देंगे अगर आप जनरल नहीं आना चाहते हैं तो। पर ईडब्ल्यूएस के केस में ऑब्वियसली आपको जनरल काउंट कर ही लेते हैं वो, इसलिए ईडब्ल्यूएस वाले इस चीज़ के लिए थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अगर आपके मार्क्स है जनरल जितने, यूआर कैटेगरी जितने, सॉरी, तो यूआर कैटेगरी जितने मार्क्स आपके अगर हैं तो आपको यूआर में आपको रख लिया जाएगा। तो आप लोग इन चीज़ों का थोड़ा सा समझिए एंड थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। dv में ऐसा घबराना नहीं है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, आप लोग अगर फर्स्ट टाइम दे रहे हैं तो आपको थोड़ा लगेगा, बट आप बेफिक्र रहिए। अगर आपको कुछ लगता है ऐसा कि शाम आपको ऐसा लग रहा है कि कैसे क्या होगा प्रोसेस, क्या चीज़ें होती हैं, तो आप लोग डिस्कस कर सकते हैं बेझिझक। कमेंट सेक्शन भी ओपन रहता है, आप उसमें भी कीजिए। मैं मोस्ट ऑफ द कमेंट के रिप्लाई करता हूँ, जो मैंने वीडियो में बात नहीं बोली उनका मेनली प्रेफर करता हूँ। अदरवाइज़ कुछ कमेंट ऐसे होते हैं जो दस बार वीडियो में बात बोली वही कमेंट होते हैं, तो फिर वो चीज़ों का रिप्लाई फिर भी मैं करता हूँ, बट आप खुद समझते हैं कि किस हद तक करना होता है फिर, क्योंकि आप लोग वीडियो नहीं देखेंगे, कमेंट करेंगे डायरेक्ट ही वीडियो देख के, तो फिर मेरा बोलने का मतलब क्या रह जाएगा बीच में। तो आगे देखिए, अब आगे बढ़ जाते हैं हम एक्स सर्विसमैन की बात, हाँ sorry, person with disability certificate. तो सर्टिफिकेट जो फॉर्मेट है उस फॉर्मेट पे आपका सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, वो चीज़ आपकी वहाँ पर वेरीफाई की जाएगी, तो ये भी ले जाना है। एक्स सर्विसमैन वालों के लिए देखिए क्या चीज़ है, अगर आप डिफेंस वाले हैं तो डिफेंस वाला जो defence personal certificate as per annexure जो आपको दे रखा है उस एनेक्सर के अकॉर्डिंग ले जाना है। अंडरटेकिंग भी प्रोवाइड कर रखी है और डिस्चार्ज सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड कर रखा है, तो वो आपको ले, सॉरी डिस्चार्ज सर्टिफिकेट आपको वहाँ से ले जाना होगा आर्म फोर्सेस में अगर आप हैं तो। इसके अलावा अगर आपने एज रिलैक्सेशन लिया है, ऑब्वियसली एज रिलैक्सेशन वाले काफ़ी लोग होते हैं, तो एज रिलैक्सेशन के लिए भी आपको रिलेवेंट सर्टिफिकेट ले जाना होगा। एनओसी ले जाना है अगर आप गवर्नमेंट में हैं, ऑब्वियसली ऑलरेडी एम्प्लॉयड हैं, या फिर गवर्नमेंट अंडरटेकिंग्स में आप लोग एम्प्लॉयड हैं, तो आपको एनओसी भी ले जाना है। ठीक है, इतनी सी बात है। अब इसके बाद आपका जो नेम चेंज वगैरह होता है, ऑब्वियसली कई लोग मिलते हैं ऐसे, होते भी हैं, या फिर फॉर्म में गलतियां होती हैं, तो उसके लिए देखिए एफिडेविट की बात होती है, एक इकलौता आपके पास समाधान है उसका, तो एफिडेविट आपको ले जाना है प्रॉपर तरीके का, आपका नेम या फिर कुछ भी फैमिली नेम्स या फिर आपको किसी भी मार्कशीट या डॉक्यूमेंट्स में कुछ भी आपको अगर चेंजेस लग रहे हैं तो उसके एफिडेविट बनवा के ले जाइएगा ज़रूर से ज़रूर, एफिडेविट से आपका काम बन जाएगा।
सो आई होप आप लोग ये चीज़ें समझे होंगे। डिटेल्ड ऑप्शन फॉर्म जिसकी मैंने बात पहले कही थी वो मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, जो एसएससी ने अभी के अभी रिलीज़ किया है। एक बार हम उसे भी देख लेते हैं आखिर कैसा होता है, जिसमें हम पोस्ट प्रेफरेंस देते हैं, सिंपल सा होता है। चलो वो देख लेते हैं पहले। सो ये डिटेल ऑप्शन फॉर्म है आपके सामने, तो ये एसएससी ने अभी रिलीज़ किया है हाल ही में। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको दिखेगा कि यहाँ पर आपको सारे कोड दे रखे हैं, आपके जो डिपार्टमेंट्स दे रखे हैं, जिस डिपार्टमेंट में आप जिस जो भी आप आते हैं, सिविल, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल वाले जितने भी एलिजिबल हैं, आपका नेम, कैंडिडेट का नेम रखना है, रोल नंबर लिखना है और यहाँ पर प्रेफरेंस देना है कौन से डिपार्टमेंट में, कोड डालना है बस इसमें A B C D E F G H I, okay. तो उसके अकॉर्डिंग इसको प्रेफरेंस कर देना है। उसके बाद अंडरटेकिंग दे रखी है, इसमें अगर बी आर ओ के लिए मेनली दी जाती है, क्योंकि क्या होता है ना, बी आर ओ में मेडिकल होता है, मेडिकल टेस्ट में अगर कोई लोग फेल हो जाते हैं तो उस कारण से आपको पोस्टिंग नहीं की जाती किसी भी डिपार्टमेंट में। अगर बी आर ओ में सिलेक्ट हो रहे हैं आप तो बी आर ओ ही आपको मिलेगा, और अगर आप मेडिकल में फेल हो जाते हैं तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। इसके अलावा इस चीज़ से को पहले से ही समझ लीजिए। तो बी आर ओ का इसी वजह से बी आर ओ का प्रेफरेंस सबसे लास्ट में लोग डलते, डालते हैं, और मेडिकल की वजह से बी आर ओ में कई लोग जाते नहीं हैं या फिर फेल हो जाते हैं तो रह जाता है। तो बी आर ओ की वैकेंसी इसलिए साल भर साल इतनी सारी आपको मिलती, हर साल जो एडअप हो रही है ना, ऐसी ही चलती रहेगी, क्योंकि बी आर ओ में हर कोई जा नहीं पाता है ड्यू टू यहाँ पर मेडिकल रीजंस मेनली वही रहता है। और दूसरी चीज़ ये हो जाती है काफ़ी दूर है, और तीसरी चीज़ ये कि फीमेल कैंडिडेट्स के लिए नहीं है, तो कई लोग ऐसे कम हो जाते हैं, तो ये रीज़न हो जाता है बी आर ओ का। और तो इस चीज़ को ध्यान रखिए, अगर आप अनफिट हैं या बी आर ओ में जाना ही नहीं चाहते हैं तो आप बी आर ओ में नहीं भरेंगे, ना भरे प्रेफरेंस। अगर आप फिर भी आपको लगता है मेडिकल वेडिकल निकल जाएगा, अगर छोटी मोटी आपको लगता है कि इन चीज़ों से इतनी वो नहीं है, अगर मेजर कुछ ऐसा रीज़न है जिस जो मेडिकली अनफिट आपको जिसके लिए दिया जा सकता है तो आप लोग नहीं भरे तो ऑब्वियसली किसी के लिए एक वो सीट मिल जाएगी जो ऑब्वियसली उसके लिए काबिल भी होगा और वो जाना भी चाहता होगा। तो इन चीज़ों के लिए थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा। बाकी यही डिटेल ऑप्शन फॉर्म है आपका, इस तरह से रहेगा, तो ये भी साथ में ले जाना होगा आपको। तो इसके अलावा कुछ भी अगर डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो आपको आपके एडमिशन सर्टिफिकेट जो सॉरी आपका जो डीवी के टाइम वाला एडमिशन के सर्टिफिकेट एडमिट कार्ड मिलेगा, तो डीवी के उसमें सारी चीज़ें और डिटेल में लिखी होंगी और ए टू जेड डिटेल आएगी। ये तो बहुत बहुत कम दिख रहा है आपको, उस, उसमें बहुत सारी चीज़ें डिटेल में लिखी होंगी जिसको आपको पढ़ना है, नहीं समझ में आए तो पूछना है, और उसके अलावा बाद आपको सारी चीज़ें रेडी करके ले जानी है, ठीक है। तो बाकी चीज़ें उस वो आएगा तब आपको मिल जाएगा एंड उस उसको एक बार और डिस्कस कर लेंगे। तो यही थी मेरे तरफ से एंड सारी चीज़ें, सारा डिस्कशन, और आप लोग रेडी रखिए। और बाकी ईयर वाले 2020 एंड 21 वाले लेटेस्ट जो फ्रेशर रहेंगे वो लोग भी इन चीज़ों का पहले से ध्यान रखिए, सारी चीज़ें प्रॉपर तरीके से रखिए ताकि एंड में प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि हमें लेना है एट लास्ट सिलेक्शन। तो इन चीज़ों पर गौर कीजिएगा। तो यही चीज़ें थी, ये डिस्कस करना था मुझे आप लोगों के साथ। इसी जगह पर आपकी अपनी फैमिली में मैं फिर से मिलूँगा, फिर आऊँगा। जब तक के लिए ऐसी मेहनत करते रहिए और अपनी सेहत का ज़रूर ध्यान रखना, और अच्छा खाना खाएंगे, अच्छा पानी पियेंगे और बीमार नहीं होंगे।
इस समय तो नहीं जिस समय आप लोग इतनी मेहनत कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं। तो इन सब चीज़ों का थोड़ा सा आपको ध्यान रख के चलना है। तो मिलते हैं, चलता हूँ, विदा लेता हूँ आप सभी लोगों से। जय हिंद, वंदे मातरम।